राम मंदिर हिंदू समाज के 490 साल के संकल्प का केंद्र बिंदु था। निरंतर लड़ाई लड़ी, लाखों बलिदान हुए और जिन छिहत्तर लड़ाइयों का जिक्र किया जाता है उन सभी लड़ाइयों में ये ध्यान रखें पूरा देश शामिल था। लोग कहते हैं ये अयोध्या का मामला लोकल इशू है, ऐसा नहीं है। राम इस देश के प्राण हैं, राम इस देश की पहचान है, कण कण में राम बसे हैं, इसलिए पूरा देश राम मंदिर के निर्माण के लिए निरंतर संघर्ष करता रहा। वो सपना साकार हो रहा है। सतहत्तरवीं लड़ाई हमारे हिस्से में आई और हमें कहते हुए गर्व का अनुभव होता है, इस लड़ाई में हम विजयी बने और वो 490 साल की लड़ाई अपने चरम शिखर पर पहुंची तब जब 2019 में माननीय सुप्रीम कोर्ट का निर्णय आया और सभी सबूतों को ध्यान में रखकर उन्होंने स्पष्ट शब्दों में कहा, राम ने यहां जन्म लिया था और यहीं मंदिर बनना चाहिए। मैं समझता हूं उन सारे संघर्षों को अंतिम परिणाम तक उस निर्णय के बाद पहुंचाने का अवसर आया। हम लोग पूरे देश भर के अंदर राम मंदिर के निर्माण के लिए इस समय निधि समर्पण का कार्यक्रम कर रहे हैं। बिना शबरी का बेर खाए राम सीता को नहीं ला सकते थे। बिना केवट की नाव पर चढ़े, बिना निषाद राज की दोस्ती किए राम राज्य की स्थापना नहीं हो सकती थी। इसलिए मेरी अपील है उड़ीसा के सभी वनवासी समाज से, शहरवासी समाज से, ग्रामवासी समाज से, सब बढ़ चढ़कर आगे आए। राम ही जोड़ता है, पूरे देश को जोड़ने का सामर्थ्य राम में है। इसलिए आप सब लोग आगे बढ़ें, इस राम मंदिर के निर्माण के लिए सहयोग करें। दस रुपए, सौ रुपए, हजार रुपए, इससे ज्यादा राशि देने वालों के लिए रसीद बुक, ये सब व्यवस्थाएं की हैं। चाहे दस रुपए दें, लोग आगे बढ़कर पूरे देश में सामने आ रहे हैं। हर गांव, हर जंगल का सहयोग हो, ये मेरी आप सबसे अपील है।